इस प्रोग्राम शुरू किया था देश पर युवाओं को पढ़े लिखे युवाओं को एड़ोपिशन से जोड़ने का देश के मेंटर प्रोग्राम के नाम से इस प्रोग्राम की सफलता से घबरा कर भारते जन्ता पार्टी ने साज़िश करके इस प्रोग्राम को रुकवाने की चाल चली है भारते जन्ता पार्टी ने सेंट्रल गवर्मेंट के तहट आने वाले NCPCR जो National Child Right Protection Commission है उसको यूज करते हुए आदेश दिलाया है कि सरकार इस प्रोग्राम को दिल्ली सरकार इस प्रोग्राम को बंद कर दे बीजेपी में अपने ही भारते जन्ता पार्टी के ही एक 36 गड़ के कारेकरता से एक शिकायत डलवाई एक जो यह देश के मेंटर प्रोग्राम है इससे बच्चों की सुरक्षा को खत्रा है और उसके बाद NCPCR दिल्ली सरकार को आदेश देता है कि इस पूरे प्रोग्राम को बंद कर देना चाहिए पहले मैं आपके सामने रखना चाहता हूं कि प्रोग्राम है क्या और कर क्या रहा है आपको याद होगा तो कुछ महीं ने पहले ही प्रोग्राम लॉंच किया था एजूकेशन के शित्र में वैसे तो दिल्ली सरकार ने बहुत सारे इनिशेटिव लेकिन ये एक सबसे इनोवेटिव इनिशेटिव था या है क्योंकि इसमें देश के वैल एजुकेटिट युवा को देश के यूथ को जिसको अच्छे से पढ़ने लिखने के अफसर मिले हैं या जो किसी तरह से अच्छे से पढ़ाई लिखाई करके आगे कुछ कर रहा है उसको वापस सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों की मेंटरिंग के लिए वॉरंटियर कराया जा रहा है क्योंकि सरकारी स्कूलों में बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके मातापिता बहुत पढ़े लिखे नहीं है या अपने बच्चों के सपनों को लेके अपने बच्चों के सपनों की केरियर गाइडेंस को लेके उनके पास ना तो पूरी नॉलिज है ना इंफॉर्मिशन है य इसलिए हमने देश के युवाओं का आवान किया कि अगर आप पढ़े लिखे हैं और सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले ऐसे बच्चे जिनको मेंटर्स की जरूत है जिनके पास मेंटरिंग के लिए जिनके पास गाइडेंस के लिए कोई नहीं है उनको हमने आवान किया क्राटे में एक बार उस बच्चे से बात कर लीजिए उसकी पढ़ाई कैसी चल रहा है उसके कारियर कैसा चल रहा है वो क्या सतने देख रहा है तो इसा जला है लख चोन सी स्कॉलेशिप कौन से क्या कर सकता है और करीब 500 लोग ऐसे हैं जो आयम से पासा उटे हैं 15,600 युवा ऐसे हैं जिन्होंने ग्रेजुएशन से और PhD तक की पढ़ाई कर रखी हैं पूरी कर रखी है और आप कुछ कर रहे हैं साड़े साथ हजार 15,600 युवा ऐसे हैं जो ग्रेजुएशन से PhD तक की पढ़ाई कर रहे हैं कहीं किसी बड़े कॉलेज में साड़े साथ हजार युवा ऐसे हैं जो पढ़ाई पूरी करके कोई नौकरी कर रहे हैं तो इन 44,000 युवाओं ने 1,76,000 बच्चों को मेंटर करना शुरू किया 1,76,000 मेंटीज हैं 44,000 युवाँ हैं वेल एजुकेटिड यूथ हैं और किन बच्चों को मेंटीज को ने जैसा मैंने कहा मेंटीज हैं पढ़ने वाले गरीब परिवारों के बच्चे जिनके माता पिता बहुत पढ़े लिखे नहीं है या थोड़े बहुत पढ़े लिखे भी हैं तो उनके पास में निव एज केरियर्स को लेके तो खासता और से जादे सूचना है जादे नॉलिज नहीं है उनकी कैपसिटी नहीं है कि वह अपने बच्चों को गाइड कर सके उनको मेंटर कर सके तो यह युवा जिनमें आयाटी के युवा हैं आयम के युवा हैं जो नौकरियां कर रहे है पिएचडी कर रहे हैं ग्रेजुशन कर रहे हैं ग्रेजुशन करके कुछ पड़ी नौकरी कर रहे हैं यह सब वॉलंटियर कर रहे हैं ऐसे परिवारों से आने वाले बच्चों को मेंटर करने के लिए मेंटीज को मेंटर करने के लिए जिनके पास सुचना है नहीं है और इ परकी सरकारी स्कूल में पढ़ना वाली बच्ची है जो मेंटर चाहती है तो उसको हमने फीमेल मेंटर दिया है यूथ जो है जो उसको मेंटर करेगा मेल मेंटर के लिए मेल मेंटर फीमेल मेंटर यह हमने पूरी तरह से ध्यान रखा हमने इन युवाओं का जो नोंने वॉलं एसे हैं जो साइकोमेट्री टेस्ट में फेल हुए तो हमने उनको कोई मेंटी नहीं दिया हमने बहुत इनकी सिक्योर्टी का ध्यान रखा उनकी पूरे सारी चीजों का ध्यान रखा और आज ये प्रोग्राम बहुत सफल चल रहा है मैं बीच बीच में मेंटीस से भी मिलता हूं बच्छों से सरकारी स्कूल वालों से उनसे पूछता हूँ, online discussion करता हूँ कि कैसा चल रहा है, मैं mentors से भी मिलता हूँ कि क्या चल रहा है, कैसे चल रहा है और ये जो हमने बच्चे इनको दिये mentors को, जो mentors युवा 44,000 सेवा करने के लिए आ गया है, हमने ऐसे ही नहीं, बच्चे उठा के देती हैं उनको हमारे गवर्मेंट स्कूलों में नवी, दस्वी, ग्यार्मी, बार्मी में साड़े पांच लाख बच्चे पढ़ते हैं, हमने सारे बच्चों से पूछा कि आपको mentors चीएं क्या और जिसको mentors चीएं, वो अपने ये सफल चल रहा है कोक्राम, और बहुत अच्छा चल रहा है, इन पौने दो लाख बच्चों को शांदार केरियर में मदद मिल रही है, अपने सपनों को पूरा करने में मदद मिल रही है, इसी से बारती जनता पर्टी घबराती है, बारती जनता पर्टी कि अगर इस देश का पढ़ा लिखा युवा अगली पीडी को मेंटरिंग करने में लग गया उसके पढ़ाने लिखाने में लग गया तो फिर तो गड़बर हो जाएगी वह फिर वाट्सेप उन्वेस्ट्री में भेजे गए मैसेजिस के आधार पर जाती धरम की लड़ाईया कैसे लड़ेगा इनके वायात कुदरकों के आधार पर उल्टी सीदी हरकतें उल्टी सीदी बैयानबाजी कैसे करेगा फेस्बुक यूट्यूब पे इनकी प्रोपरगेंडा को आगे कैसे बढ़ाएगा इनको प्रॉब्लम है इसमें इनको लगता है कि युवा पढ़ उनने क्या तरक लिए हैं जैसा मैंने आपको बताया कि इस पूरे प्रोगाम की सफलता से उलज के घमरा के भारती जनता पार्टी ने एक साजिस रची और बीजेपी के ही एक कारेकरता से नेशनल चाइल्ड राइट प्रडुक्शन कमिशन में एक कंप्लेंड डलवाई उन पीसे आज से लिखवाती है कि आपने जो जवाब दिया है उसमें जो बच्चे इसकूल में पढ़ने वाले बच्चे उनकी पुलिस वरिफिकेशन नहीं कराईए मतलब सरकारी स्कूलों में जो बच्चे पढ़ रहे हैं गरीप परिवारों के बच्चे पढ़ रहे हैं जो कहते हैं जी हमारे घर में कोई हमें गाइड करने वाला नहीं है मैंटी यह लिख रहे हैं नो पुलिस वरिफिकेशन इस बिइंग दन ऑफ मैंटी जिन बच्चों को हमने सरकारी स्कूल में पढ़ाने की जिम्मेदारी उठाई है उनको अगर मेंटर देंगे तो पहले बच्च यह करें कि is there any mechanism to prevent origin of cybercrime and child trafficking इसमें child trafficking और साइबर क्राइम हो सकती है मतलब अगर पढ़ा लिखा युवा IIT का लड़का ये सोचे कि मैं सरकारी स्कूल में किसी बच्चे को सरकार के हावान पर पढ़ने में गाइड कर सकता हूं कि वो IIT में कैसे जाएगा तो भारते जिनता परिटी कहती है इसमें तो child trafficking हो सकती है इसमें तो cybercrime हो जाएगा IIM का लड़का IIM की लड़की अगर किसी लड़की को handhold करके उसको मदद करे phone पे तो ये कहते हैं cybercrime हो जाएगा उसमें ये कहते हैं कि ये तो child trafficking हो जाएगी इसमें इसलिए immediately suspend the concerned scheme initiative बहुत ही funky पने के कि बच्चों की सरकारी स्कूल उपढ़ने वाले और जो mentors phone पे guide कर रहे हैं और जैसा मैंने कहा हम पहले से ही इसको बहुत एतियात बरत के psychometric test लेके किसी mentor को आगे आने देते हैं और साड़े सास्तों से जादे mentors को हमने रोका है कि आप psychometric test में पास नहीं हो है हम आपको बच्च phone पे भी बात करने के लिए guide करने के लिए alert नहीं कर सकते उसके बावजूद तो bjp को मैं कहना चाहता हूं कि आप से खुद तो कुछ होता नहीं देश की education में इतने सारे राज्यों में मौका दिया देश की जनता ने केंदर में मौका दिया और अब एक सरकार अगर करना चा पर दूसरी पार्टियां तो कर रही है जो पार्टी कर रही है उसको तो करने दो जो सरकार केजरिवाल जी की कर रही है उसको तो करने दो उसमें क्यों टांगड आ रहे हो आप से नहीं होता ठीक है आपको नहीं आता हम जानते नहीं आता आप नहीं कर सकते यह सबको पता है लेकिन जो कर सकते हैं, जो कर रहे हैं, जो करके दिखा रहे हैं, उनको तो करने दो, भला देश का पढ़ा लिखा युवा, IIT से पासाउट बच्चा, अगर ये सोचता है कि मैं सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों की मैंट्रिंग कर दूँ, तो आप उसके उपर ये मानी चाहिए भारती जनता पार्टी को इस समय, थैंक यू, इसका भी जवाब देंगे, और पूरा जवाब बना के देंगे, लेकिन मैंने भारती जनता पार्टी के चरितर को एक्सपोस करने के लिए आपके बीच में रखा, कि जिन बच्चों को मेंट्रिंग की जा रही है उनकी भी पुलिस लेरिफिकेशन कराईए, और जो मेंट्रिंग करने आ रहे हैं, आइटी के लड़के, लड़कियां कह रहे हैं, वो चाइल्ड राफिन येंगर सकते हैं